हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? पहले तो ये देखिए विहान की ट्यूशन की नोटबुक्स है। मैं बहुत अच्छे से ना इन नोटबुक्स को कवर करके, देखो कवर चढ़ा रखा है मैंने अच्छे से, ऐसे ही रखती हूँ संभाल के और उस ट्यूशन भेजती हूँ उसके, और स्कूल की नोटबुक्स भी, विहान की बुक्स भी चेक करती रहती हूँ। अगर कुछ होमवर्क करवाना होता है तो वो सुबह के टाइम में विहान को करवा देती हूँ। और अभी तो मुझे बहुत अच्छे से टाइम मिल जाता है क्योंकि सर्दियों में स्कूल भी लेट खुलता है, तो आराम से कोई दिक्कत नहीं आती है। फिर मम्मी का खाने पीने का होता है, उनको दवाई दे देते हैं, तो यही रूटीन सुबह का चलता रहता है। और अभी आप मेरी बात सुन रहे होंगे जो मैंने थंबनेल टाइटल में बोली है कि मैं ये दोनों घर लेकर, आप सोचोगे अब क्या हो गया, क्या बात हो गई। कभी निधि कहती है कि क्या मैं घर बेच दूँ, कभी आप लोग कमेंट करते हो, बोलते हो कि आप ये दोनों घर बेच के एक बड़ा घर ले लो या कहीं और ले लो। कभी ऐसा होता है कि मैं कहती हूँ कि ना ऐसा है वैसा है, तो ऐसा क्यों कह रही हूँ मैं। तो आप वीडियो के साथ बने रहिएगा, मैं आपके साथ पूरी बात डिस्कस करूँगी। पहले तो ये दवाइयाँ देख लीजिए, मम्मी की हैं। एक्चुअली मैं उस दिन बात करके आई थी ना जो एक दुकान पे, तो वो कह रहे थे कि डिस्काउंट पे दवाइयाँ मिल जाती हैं, तो पता करूँगी अच्छे से और भी ये, क्योंकि दवाइयाँ तो अब देखो चलनी ही हैं। शुगर की दवाई तो ये है कि एक बार शुरू हो जाती है तो उसके बाद बीपी और शुगर वो तो चलती ही रहती है। अभी मल्टीविटामिन्स भी दिए हुए हैं मम्मी को, तो ये सुबह खाने से खाने से पहले मम्मी को मैं दवाई दे रही थी। और देखिए एक बात मैं आपको बोलती हूँ, आज के टाइम में ना अगर आप प्रॉपर्टी लेते हो ना तो प्रॉपर्टी के ऊपर जो आपको फिर ना आप एक आप बात सुनिए, एक तो होता है कि आपके पास मान लो बीस लाख रुपए हैं, आप बीस लाख रुपए की ना बैंक में एफडी करवा लेते हो तो साल में ना बैंक आपको कुछ रुपए देगा बदले में, ज़्यादा नहीं कम नहीं तो कुछ तो आता ही होगा। आप अगर बैंक से हो तो आप मुझे बताइएगा कि कितना मिलता है। इतना तो मिलता ही है कि आप हर महीने अपना अच्छे से गुजारा कर सकते हो, इतना तो पैसा मिल ही जाता है हर साल का इकट्ठा। तो एफडी करवाने का तो ये बेनिफिट होता है। और अगर आप खुद अपनी जो पैसा होता है वो प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करते हो तो देखिए हर चीज़ का फ़ायदा और नुकसान होता है। फ़ायदा ये होता है कि देखो कल को हम प्रॉपर्टी इसलिए लेते हैं कि देखो आज सस्ता मिल जाए प्रॉपर्टी, कल को क्या पता, कहते नहीं है कि हम बड़े बुज़ुर्ग हमारे बोलते हैं कि पहले ना ये ज़मीन यहाँ पे ना इतने सस्ती मिलती थी और आज इतनी महंगी हो गई है, तो टाइम के साथ प्लॉट के रेट बढ़ जाते हैं। तो हम जो है प्रॉपर्टी इसी चक्कर में लेते हैं कि कल को महंगी हो जाए और हमारे पास हम हम फिर बाद में ना ख़रीद पाए, तो इसीलिए ना अभी हम कुछ ना कुछ प्लॉट वगैरह ख़रीद के रख लेते हैं ताकि कल को आ, हमारे आने वाले जो बच्चे बच्चे हैं, हमारे आने वाले जो फ्यूचर है, हमारे आगे की जनरेशन है, उसको दिक्कत ना आए, मतलब हमारे बच्चों को दिक्कत ना आए, उनके पास कुछ हो, घर हो, छत हो, प्लॉट हो, प्रॉपर्टी हो, उनके पास भी कुछ सेफ्टी हो, सिक्योरिटी हो, सिर्फ यही रीज़न है। तो ये देखो सुबह का टाइम है तो मैं सर घर के सारे रूटीन काम भी करती रहती हूँ और आपसे जो बात करनी है वो भी कर लेते हैं। तो हम यही सोचते हैं, लेकिन पता है क्या है, देखो हम कहीं भी इन्वेस्ट करते हैं ना तो देखो उसके फ़ायदे नुकसान होते हैं। अब मेरा देखो, मैंने जो मैंने जो पहला वाला घर ख़रीदा था वो आठ लाख रुपए का ही ख़रीदा था और वो आज मैं पंद्रह लाख का निकाल सकती हूँ आराम से, ज़्यादा ना सही जो चौदह पंद्रह लाख का तो आराम से निकल जाएगा, आ, अभी भी निकल जाएगा, क्योंकि पिछले साल ही बारह लाख रुपए में तो लेने आ गए थे वो घर की, हाँ हम ले लेंगे बारह लाख का। क्योंकि देखिए वो घर ना अब यहाँ पे उस उस टाइम देखो ये घर ना जब शुरुआत में जैसे ऑक्शन में मिल रहे थे तो शुरू में आठ लाख के, नौ लाख के, साढ़े नौ लाख तक के भी मिल रहे थे नीचे के, ले, लेकिन फिर कुछ मतलब आठ नौ महीने बाद ही ना यही वाले जो फ्लैट है ना ग्यारह बारह तेरह चौदह इतने लाख के बिके हैं बाद में, मीन्स महंगे हो गए थोड़े से, तीन चार लाख रुपए थोड़े से, तीन दो तीन लाख महंगे हो गए। तो बाद में तो देखो जिन, अब एक बात बताओ, जिन्होंने ये फ्लैट बारह लाख का ख़रीदा है ग्राउंड फ्लोर, लोगों ने बारह बारह लाख के ख़रीदे हैं बाद में, किसी ने ग्यारह लाख का, किसी ने बारह लाख का, तो ऑब्वियसली वो नुकसान में तो कौन बेचेगा, वो तो अब यही सोचेगा अगर बेचेगा तो लाख डेढ़ लाख मुनाफे में ही जाए, कोई घाटा तो नहीं चाहता ना। तो अब वो कभी कोई भी बेचेगा तो वो बारह तेरह चौदह इतने का तो बेचेगा ही आने वाले टाइम में। तो मैंने जब शुरू में ले लिया था आठ लाख का, तो मानती हूँ उस पर मैंने पैसा खूब लगाया और उस पर खर्चा किया, जैसे पूरा घर आपको पता ही है मैंने रहने लायक बनाया, तो उस पर खर्चा वगैरह लगा के तो मुझे तो वो घर बारह लाख का ही पड़ गया, क्योंकि मैंने उस पर अच्छा खासा ही पैसा लगा दिया था। तो यही बात मैं बोल रही थी कि इससे क्या है, देखो वैसे देखा जाए तो प्रॉपर्टी क्या है ना, मेरे को कहते नहीं कि टाइम के साथ ना जैसे रेट बढ़ते हैं, तो ये इसीलिए हम लेते हैं। लेकिन पता है आज के टाइम में मेरे को क्या लगता है कि देखो अभी मैंने एक फ़्लैट लिया, एक फ़्लैट लिया यहाँ पे, फिर दूसरा लिया, तो मेरा ना हर महीने का दोनों फ्लैट का साढ़े सात सौ रुपये तो मेंटेनेंस जाता है, जो कि मेरे को हर महीने देना ही देना होता है। हर महीने का मेरे सामने खर्चा आ जाता है साढ़े सात सौ रुपये का। दूसरा मेरे को ना यहाँ पर जैसे हम जैसे हम बाहर लेते हैं तो पता नहीं, लेकिन ये सेक्टर के अंदर आता है एरिया, और सेक्टर के अंदर ना प्रॉपर्टी टैक्स ज़्यादा होता है। तो मेरा जो घर का एक फ़्लैट का ना छः हज़ार रुपये साल का प्रॉपर्टी टैक्स है, आप ही बताइए। तो बारह हज़ार रुपये तो मेरे को प्रॉपर्टी टैक्स इन इन फ्लैट्स का मुझे देना ही देना है, नहीं दूंगी तो उन पे उसमें जुर्माना हो जाता है, फ़ाइन लग के भी फिर देना तो पड़ता ही है, तो वो भी टेंशन। तो बारह हज़ार रुपये तो मेरे को देने ही देने हैं, साथ में दोनों फ्लैट का आठ हज़ार रुपये मेंटेनेंस हो गया, वो भी मुझे पूरा साल का जैसे बता रही हूँ मैं देना है। तो इसका मतलब मेरे पास मेरे पास खुद के दो दो फ्लैट हैं, दो घर हैं जो कि मेरे हैं, मैंने बहुत मेहनत करके ये बनाया।
उसके बावजूद भी मेरे को ना हर साल बीस हज़ार रुपये तो सरकार को देने ही देने हैं, चाहे मेरी खुद की प्रॉपर्टी हो। तो मतलब साल का ना बीस हज़ार का मतलब क्या हो गया, अगर हम किराए पे भी रहते हैं तो पाँच हज़ार में आज के टाइम में किराए पे मिल जाता है। तो चार महीने का किराया तो मैं फिर भी दे रही हूँ, आठ महीने का ही हुआ ना। तो वो उस चीज़ को कई बार हमें को ऐसा लगता है, देखो बुरा तो लगता है कि देखो दे रहे हैं, लेकिन सिर्फ मैं नहीं दे रही हूँ, जो भी फ्लैट में रहता है, मैंने देखा है गुड़गांव वगैरह में रहते हैं हम, और भी जैसे कहीं रहते हैं दिल्ली में, तो वहाँ पे भी ना ये मेंटेनेंस देते ही हैं, और वहाँ पर तो हज़ार हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ ये है मेंटेनेंस। बल्कि नीचे का अगर आप पार्किंग का लेते हो, कार पार्किंग के पैसे अलग, साल के अलग, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कर करके कर करके कई जगह तो मैंने पता किया जहाँ जिन्हों जिनके फ्लैट बहुत महंगे हैं वहाँ तो चार चार पाँच पाँच हज़ार भी मेंटेनेंस देना पड़ता है, और प्रॉपर्टी टैक्स तो अलग से। बल्कि आप ये सोचते हो ना कि आप खुद का घर ले लोगे तो उसके बाद आप टैक्स से बच जाओगे, तो टैक्स से कभी नहीं बचते हैं। अभी यहाँ पे हमारे सेक्टर में ना, यहाँ पे जिनके खुद के घर भी है ना, वो भी बारह सौ रुपये देते हैं, एक एक उनका ज़्यादा है ये मेंटेनेंस जाता है। तो अगर मान लो यहाँ पे इस सोसाइटी में हम 110 गज का खुद का फ्लैट बना के मान लो ले भी लिया, हमने घर बना लिया, तब भी हमें बारह सौ रुपये देने हैं। बल्कि कई एक मैंने को आंटी मिले थे, उन्होंने यहाँ पे ना खुद का फ्लैट भी ले रखा है और खुद का प्लॉट भी ले रखा है दो सौ गज का। तो उन वो बता रहे थे कि वो चौबीस सौ रुपये हर महीने देते हैं, जिस फ्लैट में रहते हैं उसका मेंटेनेंस देते हैं और बारह सौ रुपये उसका भी देते हैं, उसका प्लॉट का भी, और साथ में प्रॉपर्टी टैक्स तो देना ही देना होता है, वो तो अच्छा खासा होगा उनका तो और भी ज़्यादा होगा। तो इसका मतलब देखो हमारी जेब से कितना पैसा फिर भी जाता ही जाता है, चाहे कुछ भी कर लो आप। तो हम लोग ना चाहे कितना भी सोच ले, जो ये जो होता नहीं है बिल टैक्स, इन सब चीज़ों से हम नहीं बच सकते हैं। तो मेरे दिमाग में आप खुद सोचो, चाहे मैं कितनी मेहनत करके घर का कर लूँ, लेकिन मेरे दिमाग में हमेशा फिर भी एक ये सिरदर्दी सी रहती ही रहती है कि मेरे को हर साल के बीस हज़ार रुपये जमा करके देने हैं। सो, सोच सकते हो ना आप। और अगर बैंक में पैसा हो तो आपको पैसा मिलेगा, वो आपको रिटर्न मिलेगा, और खुद का आपके पास फिर वही है ना कि यही चीज़ है। या इसमें बस फ़ायदा यहाँ पे ये हो सकता है कि जैसे मान लो मैंने एक घर किराए पे चढ़ा दिया, तो अगर मैं किराए पे चढ़ा देती हूँ ना तो उसके बाद तो मेरा सारा निकल जाएगा। ये लगा लो, मान लो साल का मेरा पचास हज़ार भी आ रहा है, मतलब वापिस किराए के थ्रू पैंतालीस पचास हज़ार भी, तो उससे मेरा अपना ये जो जितना भी मेंटेनेंस टैक्स वगैरह सारा निकल जाएगा, फिर मैं थोड़ा सा माइंड से फ्री हो सकती हूँ, ये बात है। तो ये देखो मैंने झाड़ू भी पूरे घर में लगा दिया था, पोछा भी लगा दिया था। और आपके कमेंट्स आते हैं कि दोनों घरों को बेच दो। देखो पता है क्या होता है, हम लोग ना चीज़ लेते हैं, लेकिन उसके बाद ना ह्यूमन नेचर है कि उसको ना वो अपनी चीज़ से थोड़ा सा ना कहते नहीं है कि थोड़ा सा बोर होने आप लोग ना कमेंट कई बार कर देते हो कि ना आप ना ये फ्लैट बेच दो, एक बेच दो, दूसरा बेच रख लो, दूसरा बेच दो, कई बार आप ऐसे कहते हो बेच दो। तो आप ना, मैं आपको एक बात बताऊँ, मैं यहाँ पे ना, मैं ये फ्लैट ना इसीलिए रख रखा है, यहाँ पे रह रही हूँ क्योंकि ये ना सोसाइटी बहुत अच्छी है जहाँ हम रह रहे हैं। यहाँ पे आपको मैंने बताया है कि अगर मैं लेने लगूँ ना 110 गज का प्लॉट पिचहत्तर लाख रुपए मेरे को चाहिए, इतने पैसे मैं कहाँ से लाऊं, आप ही बताइए ना। ये तो फिर भी चलो मेरे को रीजनेबल प्राइस में मिल गए हैं और पोजेशन मिल जाएगा आगे के लिए, और जगह भी अच्छी है, आपने भी देखी है। मैं यहाँ इतने सुंदर सुंदर पार्क हैं, कभी विहान को मैं इतना घुमाने इधर ले जाती हूँ उधर, अब इतना दिल लग गया है। ऐसा जब आप एक सेक्टर में रह लेते हो ना तो बहुत मुश्किल हो जाता है फिर आपको दूसरी सोसाइटी में रहने की आदत नहीं रहती ना। अब जैसे यहाँ की मेरे को इतनी फैसिलिटीज़, इतनी अच्छी अच्छी फैसिलिटीज़ मुझे मिली हैं, तो अब यहाँ से निकलने का मन नहीं करता, ये तो आप समझ ही सकते हो ना। और देखिए फ्लैट का नाम मेरे को देखो बुरा, मेरे ऊपर एक बर्डन है ये हर साल का बीस हजार रुपये। चलो मेंटेनेंस तो चलो हर हर महीने का जाता है मेरा साढ़े सात सौ रुपये, उसका तो इतना वो नहीं लगता सात सौ साढ़े सात सौ रुपये निकालना, लेकिन जो ये इकट्ठा देना है ना अब बारह हजार रुपये दोनों घरों का, तो वो मेरे को ना ऐसे ऐसे अब लगता है कि मोटा खर्चा लगता है ये एकदम से। तो आप भी कमेंट करके बताइएगा कि आपके घर का कितना है टैक्स, प्रॉपर्टी टैक्स भी देते होंगे आप लोग, इसके अलावा इस तरीके से मेंटेनेंस वगैरह, क्योंकि सेक्टरों में आप रहो तो देना ही पड़ता है। अब इसीलिए तो मेरे को ना पहले बीच में किसी ने कहा था कि बोलते कि ना वहाँ पे फ्लैट्स हैं, गुड़गांव में फ्लैट्स हैं, वहाँ ले लो ऐसे ऐसे, तो मैंने तब भी नहीं लिया। मैंने कहा भैया फ्लैट ले लेके ना बंदा बस फिर मेंटेनेंस वगैरह इतना होता है ना, बस पूछो मत, हर चीज़ देखनी पड़ती है। सेक्टरों में तो बहुत है, तो मतलब सेक्टरों में आप घर लेने के बाद भी आपके पास पैसा होना चाहिए हर चीज़, मतलब आपको ना अपनी लाइफ चलाने के लिए आ, मतलब ऐसे आप फ्री नहीं हो सकते हो बिल्कुल कि आप ये सोचोगे ना कि हाँ आपने अपना घर बना लिया उसके बाद आपको कोई पैसा नहीं देना, आपके पास थोड़े बहुत पैसे होंगे अकाउंट में पंद्रह बीस पच्चीस हजार, उससे आपकी आप चाहे छः महीने चला लोगे, आपको टेंशन नहीं लेनी, ऐसा कुछ नहीं होता। जब तक आप जिंदा हो ना आपके खर्चे आपके साथ चलेंगे, जैसे जैसे आगे टाइम बढ़ता है खर्चे भी आपके बढ़ते हैं, कभी कोई खर्चा कभी कोई खर्चा। तो अगर आप ये सोचो कि मैं मैं ये जो घर है इसके सारे पैसे चुकता करके रजिस्ट्री करवाने के बाद मैं फ्री हो जाऊंगी, तो बिल्कुल भी नहीं। फ्री कोई भी नहीं होता है। जिसके पास खुद का घर है उनसे भी पूछो, उनको उन, उनके ऊपर कितने खर्चे होते हैं पैसे के, कभी बच्चों को पढ़ाने का, हर चीज़ का। बस एक किराया का खर्चा आपका थोड़ा कम हो जाता है। कितना होता है किराए का, मान लो चार पाँच हजार लेस हो गया, बाकी खर्चे तो सारे पड़े ही हैं सामने। क्या नहीं होता घर में खर्चा, आप ही बताइए ना। दूध, बिजली, पानी, राशन, गैस, पढ़ाई के लिए बच्चे का चाहिए, कपड़े चाहिए, हमें कपड़े चाहिए, सब कुछ चाहिए होता है खर्चा। तो उस चीज़ से तो आप फ्री हो ही नहीं सकते हो। बस ये है कि आपके लिए अच्छी बात है, आप कुछ भी बनाओ अपने पैसों को, लेकिन थोड़ा सोच समझ के थोड़ा इन्वेस्ट करना चाहिए। तो अच्छी बात है, देखो प्रॉपर्टी भी मैंने, मैं इसलिए लेना चाहती थी प्रॉपर्टी क्योंकि हमारे पास थी नहीं। सच में हमारे मायके का हमारे पास खुद का कोई घर नहीं था। जैसे मतलब मेरी मम्मी पापा हैं उनके, वो भी शुरू से ही देखो या तो सरकारी घर मिला हुआ था उनको या फिर वो किराए पे रह रहे थे। तो खुद को होता है ना, देखो आप लोगों के पास होगा पहले से खुद का घर, आपके मम्मी पापा का या कोई भी तो आपको इतना वो वैल्यू नहीं लगता होगा। लेकिन मेरे को था कि मैं, मैंने ना सरकारी घरों के बाद मैं किराए के घरों में भी रही हूँ बहुत टाइम। तो मेरे को एक टाइम आज भी वो याद है कि एक साल में आठ घर बदले थे किराए के। बहुत दुख पाया था, बहुत परेशानियाँ झेली थी। क्योंकि देखो आपको भी थोड़ा सा पता है, देखो आजकल ना मकान मालिक यूँ घर खाली करवा लेते हैं ऐसे। थोड़ा सा उनको लगे ना कि घर में ऊँची आवाज़ में भी बात हो रही है और देखो घर में देखो चार बंदे रह रहे होंगे तो कभी ना कभी तो बर्तन कहते हैं ना खटकते हैं। तो मकान मालिक इतना नहीं सहन करते ना, वो देखते हैं कि अच्छा भाई आ, कुछ भी बात हो जाए कह देंगे दो मिनट में खाली कर दो घर। फिर क्या क्या काम आता है? चाहे आपके पास जेवर हो चाहे आपके पास बैंक में पैसा हो कुछ भी हो वो क्या काम आएगा? आपको फिर बुरा लगता है कि देखो भैया ये तो मकान मालिक है हम तो कुछ नहीं है किराएदार है। तो इसीलिए ना किराए पे फिर बन, ऐसा फील होता ही है अंदर से आता है। तो ये चीज़ मेरे मेरे को बहुत बुरी लगती थी क्योंकि देखो पहले तो मेरे पापा जी की सरकारी नौकरी थी तो हमें सरकारी घर मैंने आपको दिखाया भी है पुरानी वीडियो में, छोटा ही सही वो मिला हुआ था, बाद में बड़ा सरकारी घर मिल गया, कई साल मिला। फिर बाद में क्या हुआ कि वो घर टूटने के ऑर्डर आ गए थे तो वो वहाँ पे बननी थी मार्केट। तो गवर्नमेंट क्या करती है ना, हमें जैसे सरकारी एम्प्लॉयज़ होती है उनको किराया देती है सरकार की तरफ़ से, किराया आता है कि आप प्राइवेट कहीं रह लो और किराया हम दे देंगे, जो कटता है जो भी होता है। तो पापा जी ने फिर प्राइवेट लेना चाहा, तो अब प्राइवेट क्या है यहाँ पे देखो छोटे शहरों में तो और वो हो जाता है कि मकान मालिक के साथ रहना है आपको। तो मैं, मेरे को आज भी वो याद है, कभी हम बैंक कॉलोनी, कभी हम कृष्णा नगर, कभी हम हाउसिंग बोर्ड, उसके बाद फिर हम कहाँ गए थे, हम इधर, मैं घर ढूंढती घूम रही थी, मुझे आज भी वो टाइम याद है, तीन चार घर तो मैंने ढूंढे। मैं, मैंने पता है कैसे ढूंढे, अब पता है कितनी बार आप प्रॉपर्टी डीलर्स को कमीशन दोगे, बंदा ये सोचता है, पता बंदा ये सोचता है एक बार तो यार कि क्या प्रॉपर्टी डीलर्स को दे देते हैं, अच्छा नहीं लगता ऐसे घूमो फिरो। बट पता सही बताऊँ, घर ढूंढना हो ना तो आप ऐसे ही निकल जाओ घर बाहर, अपना गली में चार औरतें जहाँ बैठी हो ना उनके पास जाके पूछ लो यहाँ गली में कोई किराए का घर है, वो सबसे बढ़िया बता देंगी ना आपको फिर कोई कमीशन देना ना कुछ। तो ऐसे ना मैं मैं भी, मैंने भी बहुत धक्के खाए, मैं भी किराए पे मकान ढूंढते थे, फिर उनको घर को शिफ्ट करना, हर तीन महीने बाद दो महीने बाद कोई बात हो जाए कुछ भी हो जाए तो सामान उठाओ, सामान उठा के पैक करो और उसको लेके जाओ, फिर कुछ कहीं और फिर कहीं और, तो वो टाइम वो चीज़ें बहुत बुरी लगती हैं। और आपको बहुत सी चीज़ें होती हैं, देखो मकान मालिक का घर है उसमें आपको कुछ चीज़ें पसंद नहीं आ रही होती, लेकिन फिर भी आप बर्दाश्त करते हो, क्यों? क्योंकि आप खुद से अपना खर्चा भी नहीं करना चाहोगे कि हाँ यार उनका घर है, अगर कुछ भी टूट फूट मरम्मत है तो वो ही करवाएं।
हम क्यों, हम तो किराए पे हैं, हम तो दो दिन महीने दो महीने बाद वो कह देंगे कि यहाँ से चले जाओ तो हमारा क्या फ़ायदा है उस पर पैसा भी लगाने का। तो ये चीज़ें हो जाती हैं। तो अब तो सिस्टम अच्छा है, आजकल तो फ्लैट सिस्टम जब से चल गए ना तो किराएदारों को भी दिक्कत नहीं आती। वो किराएदार फ्लैट ले लेते हैं, तब तो मकान मालिक के साथ रहना नहीं होता। बड़े शहरों में तो ठीक है काम, अपना किराए, फ्लैट ले लिया किराए पे। बट अभी छोटे शहरों में तो फिर भी वही हो जाती है। तो हमारे पास खुद के पास कुछ था नहीं पीछे से, जैसे ना प्लॉट, ना प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी कुछ नहीं थी हमारे पास। मीन्स एक होता है ना कि हाँ प्लॉट हो हमारे पास, घर हो, कुछ भी नहीं था हमारे पास। हम किराए के घर पे रहते थे। आपने भी हम मेरा पीछे का देखा ही है बैकग्राउंड जब मैं पुरानी वीडियोस में मैं आया करती थी तो हम कोई इतने कोई वो, वो तो थे नहीं लैंडलॉर्ड हो बस साधारण से सिंपल सी फैमिली थी। बस मेरे पापा जी की सरकारी नौकरी थी उनका जो पैसा था बस पढ़ा दिया बच्चों को लग गया है ना जो भी था। तो हमारे पास कुछ भी नहीं था। एक गाँव में भी एक प्लॉट नहीं था। कहते हैं ना कि गाँव में भी सस्ती ज़मीन होती है कि वहाँ से ही वहाँ ही हमारा कुछ हो गाँव का ही कोई घर हो छोटा मोटा हमारे पास कुछ भी नहीं था। ऐसे थे हम बिल्कुल ही कि होता नहीं कि हम किराए के घरों में रहना पड़ता था हमें। तो मेरे को उस टाइम यही था कि देखो मैं ना घर ले मेरे को बस यही था कि मेरे पास जब भी पैसा हुआ मैं घर लूँगी, प्रॉपर्टी लूँगी, क्योंकि मेरे को ना एक होता है ना, आपके पास देखो, आपके पास मायके से अगर आपके पास खुद का घर हो, प्रॉपर्टी हो तो ससुराल में भी लड़की को इज़्ज़त मिलती है। नो डाउट ठीक है, लेकिन अगर आपके पास पीछे कुछ भी ना हो ना तो ससुराल वाले भी यूँ सोचते हैं, ये तो ऐसी उठाई गिरे हैं, इनके पास तो कुछ है ही नहीं जैसे, ये तो यूँ ही उठ के आ रखे हैं। तो कुछ समझते नहीं है किराएदारों, अगर आपके ना ये भी देखना, अगर आप लोग, अगर आप आप लोग जैसे आपने शादी वगैरह भी कर ली और आपका पीछे से आप इतने ज़्यादा स्ट्रोंग नहीं हो पैसों के मामलों में तो भी आपको ना कोई कुछ नहीं समझेगा। ससुराल में भी सोचेंगे ये तो है ही है। और अगर कोई अच्छा होगा पीछे से बैकग्राउंड अच्छा होगा मतलब अमीर होंगे, पैसे वाले होंगे तो फिर आपको ससुराल में भी थोड़ा सा ऐसे समझते हैं कि हाँ कुछ तो हैं ये लोग। तो वो चीज़ मैंने बहुत मतलब मैंने खुद को ऐसा लगा था, ठीक है? क्योंकि मेरे को ना एक बार किसी ने ऐसा बोल दिया था कि ना अगर हम तुम्हारे घर का स्टैंडर्ड वगैरह ये चीज़ पहले देख लेते, किसी किसी लेडीज़ ने मुझे बोला था तो हम तो फिर मतलब शादी ना करते, ऐसा कुछ किसी ने बोला था, मेरे को आज भी याद है तो बुरा लगा था। तो फिर मेरे को उस टाइम लगा कि नहीं यार, मेरे को अपना खुद का एक लेवल बनाना है, अपना एक स्टैंडर्ड बनाना है, अपना खुद खुद पीछे कुछ तो हो मेरे पास। मेरा अभी भी अंदर से मेरी बहुत इच्छा है कि मैं एक प्लॉट लूँ, प्लॉट लेके घर बनाऊँ। तो कम से कम जो एक होता नहीं है कि हम कहाँ से निकल के कहाँ आए हैं, होता नहीं है कि बिल्कुल हमने एक ऐसा, ऐसी, ऐसा बैकग्राउंड देखा है जहाँ पे मैं ये नहीं कहती कि हमने बहुत गरीबी देखी, गरीबी नहीं देखी क्योंकि सरकारी नौकरी थी, फादर की पेंशन तो सैलरी तो आती थी ना हर महीने, लेकिन खुद की जो एक प्रॉपर्टी होती है वो नहीं देखी हमने कभी भी, घर प्रॉपर्टी। तो मेरे मन में हमेशा से ये चीज़ थी कि मैं अपना एक बेस बनाना है, मुझे अपना एक घर लेना है छोटा सा। तो जब मैंने यूट्यूब से अर्निंग करनी शुरू करी तो मैंने पहले एक छोटा सा लिया, उस टाइम बहुत सही किया मैंने जब वो लिया पहला घर।
फ्लैट, क्योंकि मेरे को सही रेट में भी मिल गया था वो, मैं बहुत खुश हुई। मतलब मैंने इतने सस्ते में ले लिया, आठ लाख रुपए में आज के टाइम में कहीं फ्लैट मिलता है आपको, एक बात सही, आठ लाख रुपए में सिर्फ़। मेरे को इतना सस्ता मिल गया था। बाद में ये मिला है मुझे तेरह बीस का पड़ा। पड़ा है तेरह बीस का, पर ये बारह बीस का मैंने लिया है, बारह लाख बीस हज़ार। फिर भी देखो यार बारह एक, बारह लाख बीस हज़ार रुपए में भी आज के टाइम में कहाँ फ्लैट वगैरह मिलते हैं इतने ज़्यादा। नहीं मिलते। तो उस हिसाब से ये भी इतना महँगा नहीं मिला है, बहुत ठीक रेट में। और फिर किश्तों में मिला है मुझे, एक साल से किश्तें भर रही हूँ, वरना मैं कहाँ से देती पैसे? अगर किश्तों में नहीं होता ये घर तो मैं खरीद ही नहीं पाती। मैं मतलब ही नहीं, मैं कहाँ से लाऊं एकदम से? मेरे पास मैं सोच ही नहीं सकती कि मैं एकदम से तेरह तेरह लाख बीस हज़ार रुपए ला के रख दूँ। है किसी के पास नहीं होता इतना। ये भी किश्तों पे था तो मैंने सोचा चलो मान लिया, मेरे को ये था कि चलो ये दस लाख, मेरी पूरी कोशिश थी कि दस लाख तक में मिल जाए, पर मिल नहीं रहा था उस टाइम ये वाले फ्लैट। तो मेरे को ये लगा कि चल दस लाख में भी नहीं मिल रहे, मान लिया बारह लाख बीस में दो लाख महँगा भी मेरे को मिल जाएगा तो भी ले ले, क्योंकि ना तेरे को पैसे एकदम से नहीं देने, तेरे को टाइम बहुत मिल जाएगा और फिर तू दे भी पाएगी, कम एटलीस्ट तू ले सकती है ये, अदरवाइज़ तू नहीं ले पाएगी। तो मैंने ये ले लिया था। और अभी भी मेरे दिल में बहुत इच्छा है, और मेरी अगर मेरे से हो पाया ना, अगर किस्मत ने साथ दिया और मैं हार्ड वर्क मेहनत करती रही, तो मेरे अंदर इतना है कि मैं आगे पैसा जोड़ जोड़ के मेहनत कर करके मैं हिसार में ही ना, ज़्यादा नहीं कहती हूँ, बट मेरी इच्छा है कि मैं एक ना अस्सी गज तक का ही चाहे, अस्सी गज तक का लेना हो, इससे कम तो भाई क्या ले आज के टाइम में, फिर तो वही है ना आगे फिर बाद में फिर छोटा ले लो। अस्सी गज तक का भी मिल जाए ना तो अस्सी गज का भी मैं ऊपर नीचे दो स्टोर बना के मैं एक अच्छा सा घर ज़रूर बनाना चाहती हूँ। मेरे अंदर बहुत इच्छा है, क्योंकि मुझे, मेरे को पता है, देखो रिस्पेक्ट मिलती है, सोसाइटी इज़्ज़त देती है, समाज रिस्पेक्ट करता है, अगर आपके पास खुद का घर हो, प्लॉट हो, प्रॉपर्टी हो, पीछे कुछ हो आपके पास, तो सच में इज़्ज़त मिलती है। ये बात हंड्रेड परसेंट सच है। तो मेरे को भी अच्छा लगेगा, देखो एक मतलब एक ठिकाना बढ़िया सा रहने का, लो, लोग भी देखेंगे कि हाँ भैया ये भी है, फिर कल को चाहे वहाँ रह लो ये किराए पे, या फिर नहीं भी बनाओ तो बस एक प्लॉट लेके रख दो तो भी मतलब अच्छा ही रहता है कि चलो आपके पास कुछ है, बेस है आपके पास। तो इसीलिए ना मैं सच बता रही हूँ मैं, मैं आपको कि मेरी अभी भी मेरी बहुत इच्छा है कि मैं दिन रात एक कर दूँगी, क्योंकि मैंने वो टाइम देखा है। एक होता नहीं जलील होना क्या होता है कि आपके पास आप जलील हो रहे हो दुनिया के सामने, लोगों के सामने, क्योंकि आपके पास खुद का प्लॉट घर नहीं है। वो जलील हम, मैं हुई हूँ, हम हुए हैं। कब हुए हैं? जब मकान मालिक ने कह दिया कि घर हमें, हम कोई ना कोई रीजन रीजन ये थोड़ी कहेंगे कि हमसे प्रॉब्लम है। कभी कह देंगे हम घर बेचना निकाल रखा है, कभी हमारा, हम कोई और आएगा रहने, हम किसी और को देंगे, ये देंगे वो देंगे, कभी किराया बढ़ा देंगे, कुछ ना कुछ एक्सक्यूज कर करके मकान खाली करवा देते हैं। तो वो एक तरीके से जलील होना ही होता है कि आप हिसार में ही रहना है, अब आपको हिसार में ही आपकी आपकी, आपको ज़िंदगी भर रहना है, अगर उसी जगह रहना है तो फिर आपके पास खुद का प्लॉट घर होना चाहिए। सच में बहुत मैटर करता है, ये एक पावर होती है, पैसा सच में एक पावर है जो दिखाई नहीं देती, बट है, ये पावर है। और इसीलिए ना मेरे मन में आज भी है कि मैं पूरे दिन रात एक करूँगी, मैं बहुत मेहनत करूँगी, लेकिन मैं अपने लिए वो मुकाम ज़रूर हासिल करूँगी जहाँ पे कुछ अच्छा होगा ज़िंदगी में, बहुत अच्छा होगा। तो इसीलिए मैं अभी भी बहुत मेहनत करती हूँ यूट्यूब पे लगी रहती हूँ। तीन साल हो जाएँगे, तीन साल में दो फ्लैट लेने, चाहे कैसे भी हो, छोटे हो, कैसे भी हो, छोटी बात नहीं होती है मतलब इस एज में और ऐसे टाइम में इतना कुछ फेस करने के बाद भी। तो कर रही हूँ मेहनत, आगे भी करूँगी और लूँगी ज़रूर, मेरे अंदर इच्छा है प्लॉट और लूँगी इसके बाद। आप लोग कहते हो प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी करती है तो कुछ रीजंस हैं प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी करना ज़रूरी है, क्योंकि आप लोग के पास होगी शायद प्रॉपर्टी इसलिए आपको नॉर्मल लगता होगा, लेकिन जिसके पास नहीं होता ना जो चीज़, कहते नहीं भूख उसी को होती है जिसके पास रोटी नहीं होती, है ना? तो जिसके पास खाना है, पेट भरा हुआ है जिसका, उसको क्या भूख होगी? तो जिसके पास नहीं होगा, उसको ही तो होगी ना इच्छा कि उसको मिले। तो मेरे को इच्छा है, क्योंकि मैं, हम, हमने देखा है बैक बैकग्राउंड में चीज़ें। तो मुझे इसीलिए पता है कि हाँ दोस्तों में फ्रेंड्स में जब हम जाते हैं कॉलेज में जाते हैं स्कूल में जाते हैं, जब आपके साथ वाले लोगों का बैकग्राउंड बहुत अच्छा होता है, वो बहुत अमीर होते हैं तो कहीं ना कहीं आप डाउन फील होते भी हो और लोग भी कर देते हैं डाउन फील आपको, दिखा देते हैं कि भैया आप कुछ नहीं हो, आप, आपका बैकग्राउंड कुछ नहीं है, आप कुछ ही नहीं हो, आपके पास कुछ नहीं है, पैसा वैसा कुछ नहीं है। तो होता है, चाहे कितना भी कह लो, लोग करवा देते हैं। हर चीज़ में है मतलब मैं ये चीज़ नहीं कहती खाली पैसा प्रॉपर्टी चीज़ों में, हर कोई ना दूसरे को झुकाने में लगा है आज के टाइम में, दुनिया की रीत चली आ रही है हर चीज़ में। अगर आप में कुछ खूबी होगी तो आप ऊपर उठोगे और वो खूबियाँ खुद से लानी पड़ती हैं खुद के अंदर, ऐसे ही नहीं होती, बनानी पड़ती है, खुद को बनाना पड़ता है, निखारना पड़ता है, ऐसे कुछ नहीं होता है। तो ज़िंदगी में आपको अगर ऊपर उठना है ना तो आपको खुद के लिए कुछ तो स्टैंड लेना होगा, कुछ तो करना होगा ज़िंदगी में, वरना लोग तो गिराने के लिए बैठे हैं। आपको उन उन चीज़ों को अपने ऊपर हावी ना होके खुद को उठाना होगा, जो कि मुझे करना है। बस अपना, बस मेहनत करनी है, बस लगे रहना है, बस अपने लिए बहुत कुछ अच्छा करना है, बहुत कुछ अपने फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने आने वाले टाइम के लिए बहुत कुछ अच्छा करना है। और बस उसके लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ है जो मुझे वो ये सब मिल सकता है, वो है हार्ड वर्क। हार्ड वर्क के अलावा कोई सब्सटीट्यूट नहीं है, हार्ड वर्क का कोई सब्सटीट्यूट ही नहीं है। किस्मत नाम की कोई चीज़ नहीं होती है, सब कुछ मेहनत ही होती है। किस्मत इतनी सी होगी, मेहनत इतनी होती है। तो जहाँ आप मेहनत करोगे तो किस्मत आपको सपोर्ट कर भी देगी। बट अगर आप ये सोचो कि हाँ हार्डवर्क नहीं करोगे तो किस्मत आपका कुछ नहीं फ़ायदा कर सकती, किस्मत से नहीं होगा। हार्डवर्क मेहनत यही मैटर करता है। हमेशा अपने इमोशंस को थोड़ा साइड में रख के काम करना पड़ता है, स्ट्रॉन्ग माइंड होना पड़ता है। बैठ के कोना पकड़ने से कुछ नहीं होता कि आप सोचो कि कोना पकड़ लिया, रो लो धो लो, नहीं, चाहे रोना है धोना है कुछ भी हो, बट आपको काम करना है। लोग भी मुझे कहते हैं इतनी टेंशन में फिर भी वीडियो डाल रही है। वीडियो तो डालनी है, वीडियो तो आनी ही आनी है, चाहे टेंशन में हूँ, चाहे मैं दुखी हूँ, चाहे मैं रो रही हूँ, चाहे मेरे हाथ पैर कांपना कर रहे हो, मैं कुछ भी हूँ, वीडियो तो आएगी आएगी फिर भी। क्यों? क्योंकि ये ये तेरा वर्क है और इसके साथ गद्दारी नहीं कर सकते हम, अपना काम है ना ये, इस इस, इसके साथ नहीं, ये इस, इस, इस यहाँ देना है अपना हंड्रेड परसेंट बस, बाकी रिजल्ट है वो भग, वो वो छोड़ दो। अब मेहनत करो, बाकी सब छोड़ दो किस्मत पे, बट बिना मेहनत करे सब कुछ किस्मत पर मत छोड़ो। ठीक है जी, bye bye, take care. Like कीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Take care.